जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, सपने में अगर ये चार चीज़ दिखने लगे तो माता काली आपके सारे काम सिद्ध करने वाली है बहुत जल्द। जी हाँ भक्तों, अगर आप अन्य देवी देवताओं की पूजा पाठ करते हैं, चाहे फिर भगवान की ही क्यों ना करते हो, जब आपका कोई भी काम, यानी जो काम के लिए आप काफ़ी समय से सोच रहे हैं और आप चाह रहे हैं कि भाई हमारा काम हो, हम अपने देवी देवता से बोल के अपने काम कराएंगे और आप कोशिश भी पूरी कर रहे हैं अपनी तरफ से, लेकिन इतना कुछ करने के बाद अभी तक आपके कार्य का कोई समय नहीं आया है। तो देखिए, मैं आपको आज इस वीडियो के माध्यम से चार ऐसे संकेत बताऊंगी जो आप लोगों को सपने के माध्यम में दिखाई देते हैं, तब जब आप लोगों के सारे काम सिद्ध करने वाले होते हैं देवी देवता भगवान जिसकी आप पूजा पाठ करते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल देती हूँ, जितने भी काली माता के भक्त हैं, ठीक है, और वो काली माता की पूजा पाठ मंत्र जाप अपने घर में प्रतिदिन करते हैं, चाहे फिर हफ्ते में करते हो, जैसे भी करते हैं, करते तो हैं, है ना। तो उन्हीं भक्तों को चार चीज़ें सपने में कभी भी जीवन में दिखाई देती है। तो ये संकेत होते हैं माता काली के कि भाई जो कार्य आप काफ़ी समय से जिसका इंतज़ार कर रहे थे वो समय आ चुका है, यानी कि आपके सारे काम सिद्ध करने लगेगी माता काली। तो आपको उससे पहले ये चार संकेत वो सपने के माध्यम में ज़रूर दिखाएगी। अब इन्हीं संकेतों के ज़रिए से हम लोगों को पता चल पाता है कि हमने जो काफ़ी समय से जिस काम के लिए सोचा था वो अब जाके हमारे पूरे होने वाले हैं, क्योंकि हमें देवी देवता ने, भगवान ने ये संकेत सपने में दिखा दिए हैं। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी, पर बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। अधिकतर करके कुछ ऐसे लोग हैं जिन लोगों के काम जल्दी हो जाते हैं और जिन लोगों को काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है अपने कार्य देवी देवता से कराने में। अब देखिए, ये सारा जो खेल होता है ये समय का होता है। जो समय है वो सबसे बलवान है। और ये जैसे मान लो हमारे जो कार्य होते हैं, हम अपने देवी देवता के पास उसकी अर्जी अरदास लगाते हैं, वो तब भी पूरे नहीं होते। और कुछ ऐसे लोग हैं जो अर्जी अरदास लगा देते हैं, जो अगर ये चीज़ भी नहीं लगाते, मुंह से ही बोल देते तो उनके काम हो जाते हैं। तो फिर आपके मन में कहीं ना कहीं डाउट तो आता ही होगा कि हम जब इतनी पूजा पाठ कर रहे हैं तो हमारे काम नहीं हो रहे, और जो पूजा पाठ नहीं करते उनके काम हो रहे।
तो देखिए, ये जो सारा खेल होता है ये समय का होता है। अभी आपका समय नहीं होगा आपके काम का, तो इसीलिए आपके काम नहीं हो पाते, क्योंकि देवी देवता भगवान भी सबकी परीक्षा लेते हैं कि ये व्यक्ति, इसको हम थोड़े बुरे हालातों में रखेंगे तो ये हमारे लिए क्या सोचेगा, हमारी पूजा पाठ को छोड़ेगा, हमारी मान्यता करना छोड़ेगा, या बुरे हाल में भी ये हमें याद करेगा। इस चीज़ की आपकी सभी देवी देवता भगवान परीक्षा लेते हैं और ये हर भक्तों की परीक्षा होती है, ऐसा नहीं कि सिर्फ आपकी ही होगी। तो जब मान लीजिए आप पूजा पाठ माता काली की करते हो या फिर जिस भी देवी देवता की करते हो, तो आप लोगों को सपने में ये चार चीज़ें ज़रूर दिखने लगती हैं जब आपका काम सिद्ध होने वाले होते हैं। जो काम आप काफ़ी समय से चाह रहे थे, जब वो काम आपके सारे सिद्ध करने वाली होती है माता काली या फिर कोई भी देवी देवता, तो आप लोगों को ये चार संकेत दिखाना वो शुरू कर देते हैं सपने के माध्यम में। और ये संकेत आपको प्रतिदिन भी दिख सकते हैं, हफ्ते में भी दिख सकते हैं, दस दिन में भी दिख सकते हैं। मतलब कहने का ये कभी भी आपको ये संकेत दिखाई दे सकते हैं, लेकिन इन संकेतों के ज़रिए से ही आप पता कर सकते हैं कि आपके काम सिद्ध होने वाले हैं। आपका जो सब्र है वो सक्सेस हुआ, जो आपने सब्र करा था उसका फल आपको मिलने ही वाला है, क्योंकि माता ने आपको ये संकेत ऑलरेडी दिखा दिए। अब जिन लोगों को नहीं दिखाई देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, उनके आगे आने वाले समय में भी दिख सकते हैं उनको, तब वो इनसे समझ सकते हैं कि उनके सारे काम सिद्ध होने वाले हैं, तभी उनको ये संकेत दिखाई दे रहे हैं। पहला संकेत, सपने के माध्यम में कभी भी आप लोगों को चींटियाँ दिखने लगे, वो भी काले कलर की चींटियाँ, या आपके मंदिर में दिखे या आपके घर में दिखे, कहीं भी आपको सपने के माध्यम में दिख जाए, तो समझ लो कि आप जिन कार्यों के लिए अपने देवी देवता माँ काली के पास अर्जी अरदास लगा रहे थे वो आपके पूरे होने वाले हैं। तभी माता ने आपको सपने में ये चा-, ये सारी चीज़ें दिखाना शुरू कर दिया है। दूसरा संकेत, जिस व्यक्ति को सपने में छिपकली दिखाई देती है, चाहे दीवार पे चलती हुई दिखाई दे या फिर खुद के मंदिर में ही दिखाई दे, लेकिन दिखनी चाहिए सपने के माध्यम में, तो समझ लो कि आपके सारे काम ही सिद्ध होने वाले हैं और आपका बुरा समय से अब अच्छा समय आने वाला है, तभी आपको भगवान देवी देवता ने ये संकेत दिखाए हैं। तीसरा संकेत, जिस व्यक्ति को सपने के माध्यम में माँ काली की मूर्ति दिखाई देती है या फिर उसके देवी देवता भगवान की दिखाई देती है जिसकी वो पूजा पाठ करता है, तो इस मूर्ति के देखने के संकेत होते हैं कि आपके जो सारे काम हैं वो जल्द से जल्द सिद्ध होने वाले हैं, यानी आपके देवी देवता ही उनको सिद्ध करने वाले हैं, तभी आपको वो सपने के माध्यम में ये सारी चीज़ें दिखा रहे हैं।
चौथा संकेत, जिस व्यक्ति को सपने के माध्यम में माला दिखाई देती है या वो खुद ही जाप करता हुआ दिखे या कोई सामने वाला व्यक्ति या लेडीज़ कोई भी हो, इंसान अगर आपको सपने में दिख रहा है कि वो माला से जाप कर रहा है या माला दिख रही है आपको सपने में, तो समझ लो कि आपके सारे काम उसी समय से सिद्ध होने लग जाएंगे। क्योंकि आपको ये जो चार संकेत हैं ये देवी देवता ही देते हैं, ताकि अपने भक्त को हम बता सकें इन संकेतों के ज़रिए से कि जो कार्य के लिए वो काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहा था, जिसके लिए उसने हमारे पास अर्जी अरदास लगाई है, आज वो उसकी पूरी होने वाली है, तभी आपको ये पहले संकेत दिखाई जाएंगे। तो कभी भी आपको जीवन में ये संकेत देखने को मिलते हैं जो जो मैंने आपको वीडियो में बताए हैं, तो आप इन संकेतों के ज़रिए से समझ जाना कि आपके सारे काम माता काली सिद्ध करने वाली है, तभी आप लोगों को ये संकेत देना शुरू करते हैं देवी देवता। अब मान लो कुछ ऐसे लोग हैं जिनको ये संकेत पहले से दिख चुके हों, तो समझ लो मात्र एक महीने के अंदर अंदर आपके सारे काम हो जाएंगे। क्योंकि एक महीने से पहले आपको जब आपका समय होने वाला होता है, यानी कि सारे काम सिद्ध होने वाले होते हैं, तो आपको सारे देवी देवता यही संकेत दिखाई देंगे। और ये संकेत से अब आप समझ सकते हैं कि आपके सारे काम सिद्ध होने वाले हैं, तभी आपको ये संकेत दिखाई जा रहे हैं। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर और कुछ पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की मनोकामनाएं पूरी करें।